हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD constable 2021 की आंसर की की डेट क्या है, यानी कि SSC GD constable की आंसर की कब तक आएगी। अगर आप जानना चाहते हैं SSC GD constable की आंसर की से रिलेटेड पूरी अपडेट तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में बिल्कुल एंड तक। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर एसएससी जीडी से रिलेटेड पल पल की अपडेट सबसे पहले दी जाती है। जैसा कि दोस्तों आप इस नोटिस को देख सकते हैं, ये दोस्तों नोटिस वैसे तो मल्टीटास्किंग की आंसर की को लेकर के है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि 2 नवंबर को इसका एग्ज़ाम एंड हुआ और उसके बाद 12 नवंबर को इसकी आंसर किया गई, यानी कि 10 दिन के बाद आंसर की दोस्तों आ गई एसएससी एमटीएस के। तो कुछ इस बार SSC GD constable में भी ऐसा ही होगा। एसएससी की तरफ से चाहे कोई सा भी एग्ज़ाम हो, 15 दिन के अंदर अंदर आपको आंसर की देखने को मिल जाती है। अधिकतर ऐसा होता है कि 10 से 12 दिन के अंदर ही आंसर की देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका जैसा कि एग्ज़ाम 15 दिसंबर को एंड होगा, तो आप मान के चल सकते हैं कि आपकी आंसर की 25 दिसंबर से 30 दिसंबर तक आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपको यानी कि दिसंबर के लास्ट वीक तक आपको 100% SSC GD constable की आंसर की मिल जाएगी। और उसमें अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन मैंने सही किया पर इसका आंसर गलत आया है, तो आप उस पर ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं। ऑब्जेक्शन के लिए आपको सौ रुपये पर क्वेश्चन के हिसाब से पे करने होंगे और यहाँ पे आपको लगभग पाँच से छः दिन का टाइम भी दिया जाएगा ऑब्जेक्शन करने का। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपनी आंसर की को देख पाएंगे, यानी कि मैंने आपको डेट बता दी है, इतनी तारीख तक आपकी आंसर की 100% आ जाएगी। बाकी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.